वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
17 मार्च 2024 को होने वाले UPPSC अपर Prelims Exam के लिए करंट अफेयर रिवीजन हमने शुरू कर दिया है। Sports सेक्शन यहाँ पर हम लोग पूरा कवर करेंगे जनवरी 2024 से पीछे जाते हुए मार्च 2023 तक। जनवरी मंथ में पहला Sports घटनाक्रम, first male cricketer to play 150 international T twenty matches. 150 अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस खेलने वाले पहले पुरुष क्रिकेटर कौन बने हैं? रोहित शर्मा, जो इस समय भारतीय भारतीय कप्तान भी हैं। भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा यहाँ पे 150 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस खेलने वाले पहले क्रिकेटर और पहले भारतीय क्रिकेटर दोनों बने हैं। F I D E rapid and blitz championship शतरंज 2023 प्रतियोगिता जो हुई थी, महिला रैपिड में रजत पदक जीता था भारत की कोनरू हम्पी ने और इनको हराया था फाइनल में अनास्तिया अनास्तासिया बोडनारुक, जो कि रशिया की चेस प्लेयर हैं, इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। ओपन ब्लिट्स में मैग्नस कार्लसन ने सेवेंथ बार गोल्ड मेडल इसमें जीता है। विश्वनाथन आनंद को पीछे छोड़ा था आर प्रज्ञानंद ने। भारतीय ग्रैंड मास्टर आर प्रज्ञानंद ने 17 जनवरी 2024 को टाटा स्टील मास्टर्स जो, जो कंपटीशन हुआ था, चाइनीज प्लेयर डिंग लिरेन को हराया था। इस तरीके से इससे विश्वनाथन आनंद को पीछे छोड़ दिया था। जब भी चेस की हम बात करते हैं, चेस के बारे में आपको कुछ भी ना पता हो, ए एट ए बी सी डी कुछ भी ना पता हो, लेकिन आपने न्यूज़ में विश्वनाथन आनंद का नाम जरूर सुना होगा, तो इनको भी पीछे छोड़ दिया था रामबाबू प्रज्ञानंद ने। पहला बीच गेम्स भारत का हुआ था, मल्टी Sports बीच गेम्स हुआ था घोघला बीच में, जो कि दमन दीव और दादर नगर हवेली जो यूनियन टेरिटरी है वहाँ पे है। मध्य प्रदेश ने यहाँ पर 18 पदक के साथ शीर्ष पर मेडल टैली में अपना स्थान बनाया था। तो एम पी पी एस सी वाले जरूर ध्यान रखिएगा। वैसे Sports अब ज़्यादा तो नहीं पूछेंगे एम पी पी एस सी में, लेकिन फिर भी ध्यान रख सकते हैं। महाराष्ट्र ने 3 स्वर्ण पदक जीते, 14 पदक जीते। दमन दीव में कुल मिलाकर 8 बीच गेम्स खेले गए थे, तो ये ध्यान रख सकते हैं। पहली बार बीच गेम्स भारत में हुए थे। सातवीं बार एक कैलेंडर वर्ष में 2000 प्लस रन बनाने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर और पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर बने हैं विराट कोहली। इससे पहले रिकॉर्ड कुमार संगकारा के नाम था, लेकिन एक ही कैलेंडर वर्ष में 2000 प्लस रन बनाने वाले सातवीं बार ऐसा करने वाले पहले क्रिकेटर कौन बने हैं? विराट कोहली। फीफा मेंस 2023 की रैंकिंग आई थी जो ईयर एंड पे आती है। इसमें भारत के पुरुष फुटबॉल टीम का जो स्थान था वो क्या था? 102 नंबर पर, तो ये ध्यान रख सकते हैं। इंडिया ओपन बैडमिंटन 2024 हुआ था, इसमें उप विजेता रहे थे सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी। इन्हें ये किससे हारे थे फाइनल में? कॉन्ग मिन ह्यूक से और सियू ह्वेंग जे से। तो इंडिया ओपन है, इस वजह से हमने इसको ले लिया है। रोहन बोपन्ना टेनिस में पुरुष युगल में सबसे उम्र दराज नंबर 1 यहाँ पे प्लेयर बने थे। तो टेनिस प्लेयर रोहन बोपन्ना 43 वर्ष की आयु में पहली रैंकिंग पर पहुंचे थे मेंस डबल्स के मामले में। ऑस्ट्रेलियन ओपन में सेमीफाइनल में मैथ्यू एबडेन को जब इन्होंने हराया था तो मेंस डबल्स में नंबर 1 तक रैंकिंग तक पहुंचने वाले उम्र सबसे उम्र दराज टेनिस प्लेयर ये, ओल्डेस्ट टेनिस प्लेयर ये बने थे रोहन बोपन्ना। इनको पद्मश्री मिला 2024 में। अब आ जाएंगे Sports में। Sports में क्लास ऑफ 2020 ICC hall of fame में शामिल किए गए सदस्य कौन है? आईसीसी हॉल ऑफ फेम में श्रीलंका के पूर्व क्रिकेटर अरविंद डिसिल्वा को शामिल किया गया था, भारतीय महिला क्रिकेटर डायना एडुलजी को और वीरेंद्र सहवाग को इसमें शामिल किया गया था। भारत की चौरासीवीं ग्रैंड मास्टर बनी थी वैशाली रामबाबू, जो कि आर प्रज्ञानंद की बड़ी बहन है। तो ग्रैंड मास्टर बनने वाली पहली भाई बहन की जोड़ी भारत में बनी है आर प्रज्ञानंद की और वैशाली प्रज्ञानंद की। इसके बाद Syed Modi India international badminton tournament 2023 से हुआ था, ये लखनऊ में होता है हर बार। तो विजेता इसमें रहे थे ची you Zen Chinese Taipei से, उपविजेता केंटो निशिमोतो जो कि जापान से। इसमें महिला युगल में अगर देखें तो भारतीय जोड़ी फाइनल तक पहुंची थी, अदरवाइज महिला एकल में, पुरुष एकल में कोई भारतीय फाइनल पे नहीं पहुंचा। तनीषा क्रस्टो और अश्विनी पोनप्पा की जोड़ी फाइनल तक पहुंची थी और ये हार गए थे रिन इवानागा और की नाकानिशी की जोड़ी से। ठीक है, तो यहाँ पे ये ध्यान रखिएगा ये रिजल्ट्स, क्योंकि ये इवेंट लखनऊ में होता है, इस वजह से हम इसको हमेशा लेते हैं। 2021 के पेपर में आया भी था, 2022 वाले में, माफ़ कीजिए। तेईसवां एशियन आर्चरी चैंपियनशिप हुआ था, यानी कि तीरंदाजी का कंपटीशन हुआ था। विश्व स्वर्ण पदक विजेता कौन है? परनीत कौर है, अदिति स्वामी है, अदिति स्वामी और प्रियांश है कंपाउंड की श्रेणी में। परनीत कौर, ज्योति सुरेखा वेन्नम, इन लोगों ने स्वर्ण पदक जीता था। कई बार आपको कंपटीशन नहीं पता होना चाहिए, बस ये पता होना चाहिए कि ये प्लेयर्स जो हैं ये कौन सा खेल खेलते हैं, कौन से स्पोर्ट्स डिसिप्लिन से संबंधित हैं। तो ये संबंधित हैं सभी आर्चरी से, यानी कि तीरंदाजी से। और पदक तालिका में शीर्ष दो देश कौन से हैं? पहले पर दक्षिण कोरिया और सेकंड पर इंडिया, भारत, सात पदक के साथ। इसके बाद 300 अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाली पहली भारतीय महिला हॉकी खिलाड़ी कौन बनी है? उत्तराखंड की वंदना कटारिया। वंदना कटारिया भारत की पहली महिला हॉकी खिलाड़ी जिन्होंने 300 इंटरनेशनल हॉकी मैचेस खेल लिए हैं, वंदना कटारिया। ओलंपिक खेलों में हैट्रिक बनाने वाली पहली भारतीय महिला हॉकी खिलाड़ी भी ये हैं। बाईसवां वैश्विक चिकित्सा और स्वास्थ्य खेल मेडी गेम्स जो हुए थे, ये कहाँ पे हुए थे? सबसे पहले तो कार्टेजीना में हुए थे, कोलंबिया में, साउथ अमेरिकन कंट्री में, कोलंबिया में। और आर्मी मेडिकल कोर के अधिकारी लेफ्टिनेंट कर्नल संजीव मलिक ने इस प्रतियोगिता में 800 मीटर, 1500 मीटर, 3000 मीटर, 5000 मीटर और क्रॉस कंट्री स्पर्धाओं में कुल मिलाकर पाँच स्वर्ण पदक यहाँ पे निकाले थे, ये ध्यान रखिएगा। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने महेंद्र सिंह धोनी की जर्सी रिटायर की थी और सचिन तेंदुलकर की जर्सी नंबर को रिटायर कर दिया है। इसका आशय यह है कि कोई भी खिलाड़ी अब सात नंबर दस नंबर की जर्सी भारतीय खिलाड़ी नहीं पहनेगा इंटरनेशनल क्रिकेट मैचेस में। इसके बाद सोलहवां वैश्विक वुशु चैंपियनशिप, इसमें अगर पदक तालिका की बात करें तो चाइना यहाँ पे टॉप पर है और अट्ठारहवें स्थान पर भारत था। भारत से जो पदक विजेता थे, रजत पदक किसने जीता था? नौरेम रोशिबिना देवी ने। नौरेम रोशिबिना देवी ने। तो ये कौन सा खेल खेलती हैं आपको पता होना चाहिए, वुशु, क्योंकि खेल खिलाड़ी मिलाने को भी आ सकता है आपके एग्जाम में। पेपर जो है हर तरीके से ट्रिकी बनाने का प्रयास किया जाएगा, केवल एक ही इन्फॉर्मेशन एक ही क्वेश्चन पूछने वाले जमाने अब जा रहे हैं धीरे धीरे। तो यहाँ पे चार प्लेयर और चार उनके स्पोर्ट्स डिसिप्लिन इस तरीके से मिलाने को आ सकता है।
उन्नीसवां फीफा अंडर सेवनटीन विश्व कप हुआ था, आयोजन स्थल क्या है? इंडोनेशिया है। इसमें 24 टीमों ने पार्टिसिपेट किया था। जर्मनी यहाँ पर पहली बार विजेता रहा था, उपविजेता यहाँ पे फ्रांस रहा है। सर्वाधिक गोल जिसने किए ऑगस्टीन रोबर्टो, गोल्डन बूट मिला ऑगस्टीन रोबर्टो को, गोल्डन बॉल पेरिस ब्रूनर को, तो ये ध्यान रख सकते हैं। इसके बाद Vijay Hazare trophy, Vijay Hazare cricket trophy होती है, इस, इसका आयोजन किसके बीच होता है? जो हमारी विभिन्न रणजी टीम खेलती है उसी के बीच होता है। तो विजेता यहाँ पर रहा था हरियाणा, पहली बार विजय हजारे ट्रॉफी हरियाणा ने जीती है। उपविजेता यहाँ पर आया था राजस्थान की team. Under 19 Asia cup जो क्रिकेट का हुआ था, इस समय सेमीफाइनल में बांग्लादेश से हारकर भारत बाहर हो गया था। ये अंडर 19 वाला ध्यान रखिएगा, इंटरनेशनल वाला फिफ्टी ओवर वाला वो तो इंडियन जीता है, लेकिन अंडर 19 एशिया कप जो हुआ था इसमें भारत जो है बांग्लादेश से हार करके बाहर हो गया था सेमीफाइनल में। विजेता इसमें बांग्लादेश रहा है पहली बार और उपविजेता यहाँ पर रहा है यूएई, संयुक्त अरब अमीरात। आईपीएल 2024 में सबसे महंगे खिलाड़ी का ऑक्शन हुआ है। ये जो है सबसे महंगे खिलाड़ी कौन से यहाँ पे ऑक्शन हुए हैं? ऑस्ट्रेलिया के मिचेल स्टार्क, ऑस्ट्रेलिया के फास्ट बॉलर मिचेल स्टार्क को कोलकाता नाइट राइडर्स ने ऑक्शन में खरीदा है चौवन करोड़ सात सात पाँच, चौवन दशमलव सात पाँच करोड़ रुपए में, तो ये ध्यान रखिएगा। प्रथम खेलो इंडिया पैरा गेम्स हुए थे 2023 में। इसका जो शुभंकर था वो था उज्ज्वला एक गौरैया, और इसमें सात खेल आयोजित किए गए थे, पैरा एथलीट शामिल हुए थे 1450। कुल कितने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के एथलीट इसमें शामिल हुए थे? 32। तो मतलब एक पैन इंडिया कंपटीशन ये हुआ था। थीम गीत इसका हिम्मत दिखा ताकत दिखा था। इसका आयोजन evolution of para games theme पर हुआ था। और पदक तालिका में शीर्ष पर था हरियाणा, सेकंड पर उत्तर प्रदेश था, बिहार इसमें बाईसवें स्थान पर था। यह आयोजन हुए कहाँ थे? नई दिल्ली में हुए थे, क्योंकि पैरा गेम्स की सबसे अच्छी सुविधा अभी भी राजधानी में भी अवेलेबल है। इंग्लिश मीडियम में भी दिया हुआ है, आप इसको नोट कर सकते हैं। इसमें पदक तालिका में फर्स्ट पर हरियाणा है, सेकंड पर उत्तर प्रदेश है, बाईसवें स्थान पर बिहार है, ये ध्यान रख सकते हैं। उत्तर प्रदेश के मेडल भी एक बार देख लीजिए, पच्चीस गोल्ड, तेईस सिल्वर, चौदह ब्रॉन्ज, टोटल मेडल बासठ, और टोटल मेडल हरियाणा कितने? एक सौ पाँच। इसके बाद स्पोर्ट्स इवेंट में देखेंगे under nineteen S A F F football championship, इसका आयोजन हुआ था काठमांडू नेपाल में। विजेता रहा था यहाँ पर इंडिया, उपविजेता यहाँ पर रहा था Pakistan. Most centuries in ODI cricket world cup, एक ओडीआई क्रिकेट वर्ल्ड कप में मतलब total ODI cricket world cup में सर्वाधिक सेंचुरी लगाने वाले बल्लेबाज कौन बने थे? रोहित शर्मा। इसके साथ ही रोहित शर्मा ने सभी फॉर्मेट में सब सर्वाधिक छक्के मारने का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया था क्रिस गेल का। क्रिस गेल का पहले रिकॉर्ड था पाँच सौ तिरपन छक्कों का, लेकिन अब इसके पार निकल गए हैं रोहित शर्मा। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का गेंदबाजी का एक नया नियम आया है, इसमें ये होता है, इसमें स्टॉप क्लॉक इसको कहा गया है। कहने का मतलब है कि टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस में अगर गेंदबाज अगला ओवर फेंकने के लिए साठ सेकंड से अधिक समय लेता है तो पारी में तीसरा बार ऐसा करने पर विपक्षी टीम को पाँच रन की बढ़त मिल जाएगी, पेनाल्टी लगाई जाती है पाँच रन की, ठीक है।
मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा लगाई गई थी वर्ल्ड कप मैच के दौरान। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी क्रिकेट 2023 सैयद मुश्ताक अली क्रिकेट ट्रॉफी 2023 के फाइनल में पंजाब ने बड़ौदा को हराया था। तो सैयद मुश्ताक अली क्रिकेट ट्रॉफी किसने जीती? पंजाब ने। फाइनल में हराया बड़ौदा को। नेशनल स्क्वाश चैंपियनशिप ये हुई थी। नेशनल स्क्वाश चैंपियनशिप का महिला एकल यानी कि वुमेन सिंगल टाइटल जीतने वाली दूसरी सबसे युवा खिलाड़ी बनी है अनाहत सिंह। अनाहत सिंह। उनसे पहले रिकॉर्ड किसके नाम है? जोशना चिनप्पा के। भारतीय महिला football team AFC qualifier tournament में हार गई थी। तो मतलब भारतीय महिला फुटबॉल टीम जो है पेरिस ओलंपिक में नहीं खेल पाएगी। तो इंडिया की वुमेन फुटबॉल टीम क्वालिफायर खेल रही थी उज्बेकिस्तान से और उज्बेकिस्तान में खेल रही थी, वियतनाम से हार गई थी। तो इस तरीके से पेरिस जो ओलंपिक होंगे उसमें भारतीय महिला फुटबॉल टीम खेलते हुए देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि क्वालिफायर हम लोग अनफॉर्चुनेटली हार गए। भारतीय स्काई डाइवर शीतल महाजन ने विश्व की सबसे ऊँची चोटी माउंट एवरेस्ट के सामने सामने से स्काई डाइव की है और इस तरीके का कारनामा करने वाली पहली महिला स्काई डाइवर बन गई हैं। First ever female sky diver to sky dive from a height of 21,500 feet in front of Mount Everest. Mount Everest के सामने से ऊंचाई से स्काई डाइव करने वाली पहली भारतीय या फिर पहली फीमेल स्काई डाइवर बनी है शीतल महाजन। फीफा फुटबॉल विश्व कप 2034 की मेजबानी कौन करेगा? फीफा ने सऊदी अरब को 2034 फीफा फुटबॉल विश्व कप की मेजबानी सौंप दी है। फीफा पुरुष फुटबॉल विश्व कप की मेजबानी किसको मिली है 2034 की? सऊदी अरब को। ध्यान रखिएगा। ऑस्ट्रेलिया के द्वारा विश्व कप 2034 की मेजबानी प्रक्रिया से हटने के बाद ये फैसला लिया गया था। बीएनपी परिबास नॉर्डिक ओपन 2023 की बात करें तो इसको किससे जीता था? इसके विजेता रहे थे एंड्रो गोलुबेव और डेनिस मोलशानोव और उपविजेता रहे थे युकी भांबरी और जूलियन क्रैश की जोड़ी। आईसीसी द्वारा श्रीलंका अस्थायी तौर पर क्रिकेट बोर्ड से निलंबित कर दिया गया था, ठीक है। तो और आईसीसी ने अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप 2024 की मेजबानी छीन छीन ली थी। इसकी मेजबानी अब कहाँ पे होनी है? दक्षिण अफ्रीका में। ये अस्थायी तौर पर किया था, अब श्रीलंका वापस खेलने लगा है, तो ये न्यूज़ जो है अब आप जो है हटा सकते हैं अपने माइंड से। ये जरूर ध्यान रखिएगा कि अंडर 19 विश्व कप जो होना है 2024, इसकी मेजबानी छीन ली गई थी। इसका आयोजन दक्षिण अफ्रीका में होना है, बल्कि अभी तो हो भी चुका है फेब मंथ में, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। इसके बाद बयालीसवां विश्व चिकित्सा और स्वास्थ्य खेल, इसके बारे में आपको बता चुके हैं। संजीव मलिक ने यहाँ पे पाँच स्वर्ण पदक यहाँ पे जीते थे। आईसीसी द्वारा अंतर्राष्ट्रीय महिला क्रिकेट में ट्रांसजेंडर खिलाड़ियों खेलने पर पाबंदी लगा दी थी, तो इस वजह से डैनियल मैगेही जो पहले ट्रांसजेंडर क्रिकेटर बन सकते थे, इन्होंने संन्यास की घोषणा कर दी थी। कनाडा से ट्रांस क्रिकेटर जो कि महिला टीम में खेलने वाले थे, लेकिन अब चूँकि आईसीसी ने मना कर दिया था तो इस वजह से ये नहीं खेल पाएंगे वहाँ पे।
ISSF world cup final 2023, ये शूटिंग चैंपियनशिप होती है। तो स्वर्ण पदक इसमें किसने जीता था? फ्लोरियन पीटर ने, रजत पदक एल आई ह्यूोंग ने, और कांस्य पदक इसमें अनीश भानवाला ने जीता था, अनीश भानवाला। सैंतीसवें नेशनल गेम्स की बात करेंगे। नेशनल गेम्स ये हुए थे मापुसा, मडगांव, पंजिम, पोंडा, वास्को में, यानी कि गोवा में। गोवा में ओवरऑल ये हुए थे। आधिकारिक प्रायोजक यहाँ पे पेटीएम था। छत्तीस खेल इसमें शामिल किए गए थे। शुभंकर यहाँ पर था मोगा, मोगा। इसमें पदक तालिका की बात करें तो महाराष्ट्र यहाँ पे टॉप पर था, सेकंड यहाँ पे सर्विसेज, थर्ड पर हरियाणा, मध्य प्रदेश चौथे पर, उत्तर प्रदेश पंद्रहवें स्थान पर था। उत्तर प्रदेश के टोटल मेडल थे यहाँ पे सेवेंटी वन और आखिरी स्थान पर बिहार था इसमें टोटल मेडल आठ। ठीक है, तो ये जो है आप ध्यान रख सकते हैं नेशनल गेम्स के बारे में, इतना यहाँ पे काफ़ी है। पैरा एशियन गेम्स देखेंगे, हांगझोउ में हुआ था। एशियन गेम्स के बाद पैरा एशियन गेम्स होता है। मेडल टैली यहाँ पे जरूर देख लीजिएगा। पैरा गेम्स के बारे में बात करें तो कुल शामिल एथलीट 303। सुंदर सिंह गुर्जर ने पुरुषों की भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीतकर एक नया रिकॉर्ड बनाया था। सुमित ने भाला फेंक में एक नया विश्व रिकॉर्ड बनाया था। ठीक है, मतलब जो जो हाईलाइटेड चीज़ें थी वो यहाँ पे हमने लिख दी हैं। बाकी मेडल टैली ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो चाइना यहाँ पे टॉप पर 521 मेडल के साथ, टोटल मेडल 521, ईरान के 131 सेकंड पर, भारत यहाँ पे पाँचवें स्थान पर था। मेडल टैली में भारत इसमें पाँचवें स्थान पर था। कुल पदक पदक भारत के थे पैरा एशियन गेम्स में 111 और गोल्ड थे भारत के उनतीस, 111 इसमें थे। भारत ने इस बार अब तक खेले गए पैरा एशियन गेम्स में सर्वाधिक पदक अब तक के निकाले हैं। पहली बार सौ से अधिक पदक भारत यहाँ पर पैरा एशियन गेम्स से लेकर के लौटा है। तो ये ध्यान रख सकते हैं, इंग्लिश मीडियम में भी यहाँ पे दे दिया है। तेरहवां एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप जो हुआ था पाँच अक्टूबर से उन्नीस नवंबर तक चला था। आयोजन स्थल भारत, भारत के ग्राउंड्स में हुआ था। पहली बार पूरी तरीके से वर्ल्ड कप भारत में हुआ है। फिफ्टी ओवर वाला क्रिकेट वर्ल्ड कप आईसीसी का। फाइनली यहाँ पे खेला गया था नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद गुजरात में। प्रतिभागी टीमें यहाँ पे दस थी। कुल अड़तालीस मैच यहाँ पे खेले गए थे। विजेता यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया था छठी बार, और विश्व कप विजेता ऑस्ट्रेलिया टीम के कप्तान पैट कमिंस थे। उपविजेता भारत और रहा था। दो बार विश्व कप भारत ने जीता, उन्नीस सौ तिरासी में, दो हज़ार ग्यारह में। दो हज़ार तीन में विश्व कप फाइनल में भारत पहुंचा था। 2023 में विश्व कप फाइनल में भारत पहुंचा है और भारत के कप्तान रोहित शर्मा। सर्वाधिक रन पूरे टूर्नामेंट में विराट कोहली ने बनाए। ठीक है, तीन शतक छह अर्धशतक के साथ सर्वाधिक विकेट यहाँ पे मोहम्मद शमी ने लिए थे। प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट यहाँ पे विराट कोहली रहे। ग्लेन मैक्सवेल ने नीदरलैंड के खिलाफ 40 गेंदों में शतक बनाकर एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप में सर्वाधिक तेज शतक बनाने का रिकॉर्ड यहाँ पे बनाया है। और सेमीफाइनल मैच में भारत के क्रिकेटर विराट कोहली ने शतक लगाकर एक दिवसीय मैच में पचास शतक का रिकॉर्ड बना लिया है। इससे पूर्व रिकॉर्ड केवल सचिन तेंदुलकर के नाम था। एंजेलो मैथ्यूज टाइम आउट होने वाले विश्व के पहले बल्लेबाज बने हैं। बांग्लादेश के खिलाफ उन्हें टाइम आउट करार दिया गया था। ग्लेन मैक्सवेल ने 201 रन बनाए अफगानिस्तान के खिलाफ। ये सब कुछ हाईलाइटेड चीज़ें मैं बता रहा हूँ जो आपको याद रखनी चाहिए। विराट कोहली ने 11 मैचों में सात सौ पैंसठ रनों के साथ एक ही विश्व कप में सर्वाधिक रन बनाने का सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड यहाँ पे ब्रेक कर दिया था।
तो ये आप यहाँ पे याद रख सकते हैं। इंग्लिश मीडियम में भी वही चीज़ लिखी हुई है। आगे बढ़ेंगे हम लोग, आ जाएंगे अक्टूबर मंथ पे। I S S F world cup, ये राइफल पिस्टल का हुआ था 2023 का। इसमें पदक तालिका में टॉप पर इटली, फिफ्थ पर था भारत पांचवें स्थान पे। भारत फ्रांस जर्मनी संयुक्त रूप से पांचवें स्थान पर थे। भारत ने कुल मिलाकर दो पदक इसमें जीते थे, एक सिल्वर मेडल, एक गोल्ड मेडल। इलावेनिल वलारिवन महिलाओं की 10 मीटर स्पर्धा में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। तिरपनवा आईएसएसएफ शूटिंग विश्व चैंपियनशिप जो हुई थी ये अगस्त में हुई थी। इसमें शीर्ष तीन देश पदक तालिका में कौन है? फर्स्ट पर चाइना है, थर्ड पर इंडिया है, सेकंड पर यूक्रेन है। इंडिया ने कुल मिलाकर यहाँ पे फोर्टीन मेडल्स जीते थे। स्वर्ण पदक विजेताओं के नाम मैंने लिखे हैं, एटलीस्ट इनसे आपको ये अंदाजा पड़ जाएगा कि ये सब खिलाड़ी कौन सा खेल खेलते हैं। शूटिंग। मेहुली मेहुली घोष, तियाना साक्षी, अनिल सूर्यवंशी, किरणदीप, ईशा सिंह, रमिता तिलोत्तमा सेन, अखिल शिवराण, नीरज कुमार, प्रताप सिंह, ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर, ईशा सिंह, शिवा नरवाल, ये सब कौन सा खेल खेलते हैं? शूटिंग। इसके बाद आ जाएंगे हम लोग बैट्समैन जिसने फास्टेस्ट सेंचुरी बनाई ओडीआई वर्ल्ड कप में, वो कौन है? ग्लेन मैक्सवेल, जिनके बारे में मैंने आपको बताया। आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप के इतिहास में सबसे तेज शतक इन्होंने बनाया, चालीस गेंदों में शतक पूरा किया नीदरलैंड के खिलाफ। Abu Dhabi master 2023 badminton tournament ये हुआ था। विजेता यहाँ पर रहे थे मैड्स क्रिस्टोफरसन और वो विजेता मार्क कैल्जोव। महिला एकल विजेता रही थी उन्नति हुडा भारत से और विजेता यहाँ पर रहे थे सामिया इमाद फारूकी रही थी भारत से ही, ठीक है। तो महिला एकल वाला आप ध्यान रख सकते हैं। महिला युगल विजेता रही थी अश्विनी पोनप्पा और तनीषा क्रस्टो। आगे इसमें देखेंगे हम लोग भारत की solar roof cycling track, Bharat का पहला solar roof cycling track Hyderabad में भारत का पहला सोलर रूफ साइकिलिंग ट्रैक का उद्घाटन किया गया था एक अक्टूबर को। और हेल्थ वे नामक ये इनोवेटिव ट्रैक वैश्विक स्तर पर अपनी तरीके का दूसरा है और भारत का पहला सोलर रूफ साइकिलिंग ट्रैक है। यंगेस्ट इंडियन प्लेयर जिसने टी ट्वेंटी में सेंचुरी लगाई, ये हैं Yashasvi Jaiswal. T twenty cricket का मैच हुआ था यहाँ पर एशियन गेम्स में। आपको पता है एशियन गेम्स में इस बार क्रिकेट भी खेला गया था। तो यशस्वी जायसवाल ने टी ट्वेंटी क्रिकेट में शतक लगाया और शतक लगाने वाले सबसे युवा बल्लेबाज बने। इससे पहले रिकॉर्ड शुभमन गिल के नाम था। ज्यूरिख डायमंड लीग, इसमें स्वर्ण पदक जीता था जैकब अवार्ड अवार्डलेज ने और रजत रजत पदक जीता था नीरज चोपड़ा ने। डायमंड लीग में भी रजत पदक जीता था नीरज चोपड़ा ने। 2028 लॉस एंजल्स ओलंपिक खेलों में टी ट्वेंटी क्रिकेट को शामिल कर लिया गया है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी ने बताया था कि टी ट्वेंटी क्रिकेट 2028 के लॉस एंजल्स में होने वाले ओलंपिक खेलों में खेला जाएगा। पहली बार cricket as a sports event शामिल किया जाएगा ओलंपिक खेल में। अन्य चार खेल जो शामिल किए गए हैं वह है baseball, softball, lacrosse, squash, flag football, ये सब, और साथ में क्रिकेट टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। भारत का पहला hi tech sports training centre ये कहाँ पे लॉन्च किया गया है? ग्वालियर में। दिव्यांगजनों के लिए भारत का पहला उच्च तकनीक खेल प्रशिक्षण केंद्र तैयार किया गया है। अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर इसका नाम रखा गया है। उन्नीसवां एशियन गेम्स के बारे में बात करें तो आर ओ आर पेपर में मेडल टैली के बारे में यहाँ पे सवाल आया था। भारत ने सर्वाधिक पदक इसमें किसमें जीते थे? एथलेटिक्स में।
कुल मिलाकर उनतीस पदक भारत के एथलेटिक्स में आए थे। और बीसवें एशियन गेम्स कहाँ पे होंगे अगले वाले 2027 में? ये जापान में होंगे, जापान में। कुछ स्वर्ण पदक विजेता भारतीयों के नाम हमने यहाँ पे दिए हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। भारतीय हॉकी टीम, भारतीय हॉकी टीम ने पेरिस ओलंपिक में अपना स्थान पक्का किया। भारतीय पुरुष शूटिंग टीम ने जीता, भारतीय पुरुष शूटिंग टीम ने 50 मीटर वाले राइफल थर्ड पोजीशन में ये जीता। तो ये इस तरीके से बाकी मेडल टैली यहाँ पे एक बार देख लेते हैं। मेडल टैली कुछ इस तरीके से है, चाइना यहाँ पे तीन सौ तिरासी मेडल्स और जापान के यहाँ पर थे एक सौ अट्ठासी मेडल, एक सौ नवासी लिखा है, एक सौ अट्ठासी थे। एक सौ नब्बे मेडल्स यहाँ पर रिपब्लिक ऑफ कोरिया के थे और टोटल मेडल भारत के 107 थे। अगर भारत के 107 मेडल भी आपको पता होते तो आपका आरओ वाला क्वेश्चन हो गया होता। आपसे एक्सपेक्टेड है कि एटलीस्ट इंडिया के जो मेडल्स की संख्या है, जितने इंडिया के जो स्वर्ण पदक हैं और रजत पदक और कांस्य पदक, उसकी संख्या आपको पता होनी चाहिए। आगे बढ़ेंगे हम लोग। टी ट्वेंटी में सबसे तेज अर्धशतक लगाने वाले बल्लेबाज कौन बने? हांगझाऊ में जो एशियन गेम्स हो रहे थे, नेपाल के बल्लेबाज दीपेंद्र सिंह ऐरी ने टी ट्वेंटी में सबसे तेज अर्धशतक लगाया, यानी कि पचास रन यहाँ पे पूरे किए मात्र सिंगल डिजिट नौ गेंदों में। बहुत ही चमत्कारिक था ये, पचास रन उन्होंने नौ गेंदों में पूरे कर लिए, जैसे कोई गली क्रिकेट चल रहा हो। नौ बॉल्स में यहाँ पे पचास रन उन्होंने पूरे कर लिए थे। साथ ही सबसे तेज शतक भी यहाँ पे नेपाल के प्लेयर द्वारा लगाया गया था। चौंतीस गेंदों में शतक नेपाल के कुशल मल्ल ने लगाया था। ये किसके खिलाफ इन लोगों ने लगाया? ये अर्धशतक और ये शतक सबसे तेज मंगोलिया के खिलाफ, ध्यान रखिएगा मंगोलिया के खिलाफ। इसके बाद Sports सितंबर में देखेंगे, स्प्रिंटर दुती चांद पर एनडी नाडा द्वारा चार साल का प्रतिबंध लगाया गया था डोपिंग के आरोपों में। फीफा महिला विश्व कप में हिजाब पहनकर प्रतिस्पर्धा करने वाली पहली महिला फुटबॉल खिलाड़ी कौन बनी है? मोरक्को की player Nouhaila Benzina. Nouhaila Benzina Morocco से खेलती हैं और वैश्विक टूर्नामेंट में प्रतिस्पर्धा करते हुए हिजाब पहनते हुए फुटबॉल खेलने वाली पहली महिला फुटबॉलर ये बनी थी। टी ट्वेंटी क्रिकेट में सौ विकेट लेने वाली एसोसिएट देशों की पहली गेंदबाज बनी थी थाईलैंड की ये अनटाया बुशाथम। थाईलैंड की ये गेंदबाज एसोसिएट देशों में से सौ टी ट्वेंटी विकेट लेने वाली पहली क्रिकेटर ये बनी थी। इसके बाद इकतीसवां F I S U university games हुआ था, आर एस के पेपर में इसमें सवाल पूछा गया था कि भारत के पदक कितने थे, तो इंडिया के मेडल यहाँ पर थे 26 और इंडिया की रैंक थी यहाँ पर सातवें। इसके बाद सोलहवां खगोल विज्ञान और खगोल भौतिकी पर अंतर्राष्ट्रीय ओलंपियाड जो हुआ था, इसमें टॉप पर था यूएस पाँच मेडल के साथ पाँचों गोल्ड, और सेकंड पर था इंडिया, पाँच मेडल इंडिया के भी थे लेकिन गोल्ड चार थे, तो इस वजह से इंडिया सेकंड पे था। ये कहाँ पे हुए थे? ये आपके एस्ट्रोनॉमी और एस्ट्रोफिजिक्स ओलंपियाड ये हुए थे शुरू नाम की जगह पर पोलैंड में।
इंडोनेशिया मास्टर्स बैडमिंटन ओपन में किरण जॉर्ज ने जापान के कू ताकाहाशी को हराया था और ये Indonesia Masters super hundred men single का टाइटल जीता था बैडमिंटन में। World para power lifting championship ये 2023 की हुई थी दुबई में, और परमजीत कुमार ने सीनियर पुरुष 49 किलोग्राम वर्ग में ये विश्व चैंपियन बने थे। यूएस ओपन टेनिस देख लेते हैं। यूएस ओपन की बात करें तो नोवाक जोकोविच ओपन एरा में सर्वाधिक ग्रैंड स्लैम सिंगल खिताब जीतने वाले खिलाड़ी बने थे टेनिस के। विजेता यहाँ पर रहे थे नोवाक जोकोविच सर्बिया से, जिनका चौथा यूएस ओपन है। उपविजेता यहाँ पर डेनियल मेडवेडेव रहे थे। महिला एकल में विजेता रही थी कोको गॉफ अमेरिका से, और उपविजेता यहाँ पर रही थी एरिना सेबलेंका बेलारूस से। पुरुष युगल उपविजेता रहे थे रोहन बोपन्ना और मैथ्यू एबडन की जोड़ी। यूएस ओपन ध्यान रखिएगा, आपके एग्जाम के लिए जरूरी हो सकता है यूपीपीएससी में। F I B A basketball world cup 2023, इसमें प्रतिभागी टीमें बत्तीस थी। आधिकारिक शुभम शुभंकर जिप था। गोल्ड मेडल इसमें जर्मनी ने जीता था, सिल्वर मेडल सर्बिया ने और ब्रॉन्ज मेडल कनाडा ने। इसके बाद former world number one tennis player Simona Halep, इनको चार साल के लिए बैन कर दिया गया था। दो अलग अलग डोपिंग आरोपों में चार साल के लिए सिमोना हैलेप को बैन कर दिया गया था। तो ये किससे बिलोंग करती हैं, किस कंट्री से Simonia Simona Halep tennis player? ये रोमानिया को बिलोंग करती हैं, ध्यान रखिएगा। Under 16 S A F F football championship 2023 ये भूटान में हुआ था। इसमें छह टीमों ने पार्टिसिपेट किया था। इंडिया की टीम इसमें विजेता रही थी और फाइनल में इन्होंने हराया था बांग्लादेश को। सिक्सटीन पचास ओवर वाला ओडीआई क्रिकेट एशिया कप जो हुआ था, इसमें इंडिया ने जीता था इसको। फाइनल किसने खेला था? भारत श्रीलंका ने खेला था। भारत यहाँ पे आठवीं बार एशिया कप विजेता रहा था। प्लेयर ऑफ द सीरीज इसमें रहे थे कुलदीप यादव। इसके बाद दूसरा एफ आई डी ई महिला शतरंज विश्व चैंपियनशिप हुई थी, इसमें विजेता रही थी अलेक्जेंड्रा गौरशाकिया और नरग्युल सालिमोवा ये बुल्गारिया से उपविजेता रही थी। तेरहवीं अंतर्राष्ट्रीय बाइक रेसिंग प्रतियोगिता मोटो जीपी भारत 2023 हुई थी। उन, उन उन्नीस टीमों ने पार्टिसिपेट किया था। ये हुई कहाँ पर थी? बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट नोएडा में। तो ये काफ़ी ज़रूरी है क्योंकि ये यूपी का स्पोर्ट्स इवेंट है। इसमें फर्स्ट पर रहे थे Marco Bezzecchi Mooney V R forty six racing team के, जो इटली के बिलोंग करती है। इन्हीं को योगी आदित्यनाथ जी ने स्वयं ट्रॉफी दी थी। सेकंड पर जॉर्ज मार्टिन, थर्ड पर फैबियो क्वार्ट्रारो। आगे बढ़ेंगे हम लोग, अगस्त मंथ में आ जाएंगे। स्पोर्ट्स में seventh Asian hockey championship trophy हुई थी, इसका विजेता भारत रहा था। भारत ने किसको हराया था? मलेशिया को। महिला कैरेबियन प्रीमियर लीग में खेलने वाली पहली भारतीय क्रिकेटर ये बनी थी off spinner Shreyanka Patil. Shreyanka Patil Guyana Amazon Warriors में शामिल हुई थी और इस तरीके से कैरेबियन प्रीमियर लीग खेलने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर ये बनी थी। World under twenty wrestling championship 2023, इसमें भारत द्वारा कितने पदक प्राप्त किए गए थे? कुल चौदह। कुल चौदह। अमित अंतिम पंघाल महिलाओं की तिरपन किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण पदक जीतकर दो बार अंडर ट्वेंटी विश्व खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला रेसलर ये बनी थी।
India first e sports academy, Bharat की पहली e sports academy online gaming industry से संबंधित MP state e sports academy, ये मध्य प्रदेश में खोली गई है। 80 परसेंट सीट्स यहाँ पर मध्य प्रदेश के खिलाड़ियों के लिए आरक्षित हैं और शेष 20 परसेंट देश के सभी खिलाड़ियों के लिए। तो भारत की पहली ई स्पोर्ट्स अकेडमी कहाँ पे खोली गई, किस राज्य में? मध्य प्रदेश में। तो ये ध्यान रखिएगा। फीफा महिला विश्व कप 2023 जो हुआ था, इसका आयोजन हुआ था ऑस्ट्रेलिया में। संयुक्त राज्य अमेरिका और जर्मनी एकमात्र ऐसे देश हैं जिन्होंने एक से अधिक बार महिला विश्व कप जीता है। तो इसमें विजेता रहा था स्पेन। स्पेन यहाँ पे विजेता रहा था, उपविजेता इंग्लैंड रहा था और प्रतिभागी टीमें इसमें थी बत्तीस। ये मतलब अंडर सेवनटीन या अंडर नाइनटीन नहीं था, ये फीफा का full fledged women world cup था, ऑस्ट्रेलिया में हुआ था। वर्ल्ड पुलिस और फायर गेम्स 2023 ये हुए थे विनीपेग कनाडा में। इसका शुभंकर टोबो था, जो कि एक पोलर बियर है। सर्वाधिक पदक जीते थे कनाडा ने, यानी होस्ट कंट्री ने। सेकंड पर अमेरिका रहा था, फोर्थ पर रहा था इंडिया पुलिस गेम्स में। ऑस्ट्रेलियन बैडमिंटन ओपन 2023 जो हुआ था, इसमें वेंग होंग यंग विजेता रहे थे, उपविजेता उपविजेता यहाँ पर रहे थे प्रणॉय एच एस इंडिया से जो है। भारतीय महिला टीम की कप्तान हरमनप्रीत कौर दो अंतर्राष्ट्रीय मैचों से निलंबित कर दी गई थी। बांग्लादेश के खिलाफ खेले गए मैच में उन्होंने जो डिसिप्लिनरी कोड है उसको ब्रीच किया था। एम्पायर से कुछ शायद बहस कर ली थी, तो इस वजह से उनको दो मैचों के लिए निलंबित किया गया था। खेलो इंडिया वुमेन्स लीग का नाम बदल के क्या नाम कर दिया गया था? अस्मिता महिला लीग। अस्मिता महिला लीग, ये ध्यान रखिएगा। अस्मिता का फुल फॉर्म है यहाँ पर achieving sports milestone by inspiring women through action. Khelo India women's league का नाम बदल कर रखा गया Asmita league. India first night street racing circuit, ये कहाँ पे शुरू किया गया था? तमिलनाडु में। तमिलनाडु में, चेन्नई में शुरू किया गया है। भारत का पहला night street racing circuit. Under seventeen एशियाई जूनियर स्क्वैश चैंपियनशिप 2023 हुई थी भारत में, चाइना में हुई थी एक्चुअली। और Anahat Singh under seventeen Asia junior squash championship खिताब जीतने वाली भारत की पहली लड़की और दूसरी भारतीय कुल मिलाकर बनी थी। मतलब इससे पहले पुरुष ने, पुरुष स्क्वैश प्लेयर ने रिकॉर्ड कायम किया था, अब किया है अनाहत सिंह ने। इन्होंने हराया किसको था? एना क्वांग को हराया था, जो कि हांगकांग से। एशियन जूनियर स्क्वैश चैंपियनशिप में अंडर सेवनटीन में विजेता अनाहत सिंह। एफ I D शतरंज विश्व कप 2023 हुआ था। इसमें मैग्नस कार्लसन ने भारत के आर प्रज्ञानंद को टाई ब्रेकर के दोनों मुकाबलों में हरा करके जीता था। काफ़ी मतलब कड़ा मुकाबला चला था, पहला टाई हुआ, फिर सेकंड टाई ब्रेकर, फिर थर्ड टाई ब्रेकर, इस तरीके से हुआ था। मतलब पहले टाई हुआ, फिर टाई ब्रेकर के दो मुकाबले हुए, उसमें दोनों ने मैग्नस कार्लसन ने जीता और फाइनली फिर हराया आर प्रज्ञानंद को। तो आर प्रज्ञानंद जो है जीत जाते तो एक बहुत बड़ा इवेंट हो जाता, आपके एग्जाम में पूछे जाने लायक चीज़ हो जाती, लेकिन अभी भी आ सकता है कि प्रज्ञानंद को किसने हराया था। नीरज चोपड़ा विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय एथलीट ये बने थे। विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय एथलीट।
जुलाई में टेनिस का विंबलडन ओपन हुआ था तो इसमें कार्लोस ऑल्क्रास गार्शिया ये स्पेन से विजेता रहे थे पुरुष एकल में और उपविजेता यहाँ पे नोवाक जोकोविच रहे थे सर्बिया से। महिला एकल विजेता रही थी मार्केटा वोंड्रोसा। मार्केटा वोंड्रोसोवा ये कहाँ से? चेक रिपब्लिक से हैं, उपविजेता यहाँ पर रही थी ओन जैबूर जो कि ट्यूनीशिया से हैं। तो इतना ज़रूर ध्यान रख सकते हैं। ऐसे भी जो चार ये टेनिस के ओपन टूर्नामेंट होते हैं, ज़रूरी होते हैं। तो यूएस ओपन हो गया और इसके बाद ये विम्बलडन हो गया, एटलीस्ट इनके बारे में देख लीजिएगा। टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले दूसरे तेज गेंदबाज ये बने हैं स्टुअर्ट ब्रॉड। पहले कौन थे? इन्हीं के हमवतन क्रिकेटर थे James Anderson. Second fast bowler to take 600 wickets in test cricket, ये स्टुअर्ट ब्रॉड हैं। और पहले कौन थे? इन्हीं के साथी गेंदबाज, इन्हीं की टीम के जेम्स एंडरसन। बैडमिंटन में सबसे तेज हिट का Guinness book of world record में नाम दर्ज किया था सात्विक साईराज रंकी रेड्डी ने। सात्विक साईराज रंकी रेड्डी ने। कोरिया बैडमिंटन ओपन 2023 हुआ था, इसमें इंडोनेशिया के फजर अल्फियान और मोहम्मद रियान आंद्रियातो को हराकर सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी की जोड़ी ने एक बार फिर मेंस डबल का ये टूर्नामेंट जीत लिया था कोरिया बैडमिंटन ओपन में। लॉसेन डायमंड लीग हुई थी। लॉसेन डायमंड लीग में महिलाओं की भाला फेंक प्रतियोगिता में मैकेंजी लिटिल यहाँ पे टॉप पे आई थी स्वर्ण पदक और नीरज चोपड़ा को पुरुषों की भाला फेंक प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक मिला था। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में दूसरे सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज बने हैं रविचंद्रन अश्विन। मतलब वैश्विक वैश्विक स्तर पर नहीं, भारतीय स्तर पर दूसरे सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज अब बन गए हैं रविचंद्रन अश्विन। रविचंद्रन अश्विन अब सिर्फ जो है अनिल कुंबले से पीछे हैं। अनिल कुंबले से पीछे नंबर ऑफ विकेट्स में हरभजन सिंह इनके बाद आते थे, हरभजन सिंह का रिकॉर्ड उन्होंने तोड़ दिया है। और अब अगर बात करें अश्विन की तो हम वैसे फेब मंथ में आपको बताएंगे ही 500 विकेट पूरे कर लिए हैं। अगर केवल टेस्ट मैचेस की बात करें तो अश्विन ने अपने 500 विकेट पूरे कर लिए हैं। S A F F football championship 2023, 4 जुलाई 2023 को S F F football championship का आयोजन बेंगलुरु में हुआ था। भारत ने यह मैच पेनाल्टी शूटआउट में जीता था। भारत ने भारत यहाँ पे नवी बार विजेता रहा था। कप्तान सुनील छेत्री हैं। हराया किसको था? कुवैत को हराया था। दुबई यानी यूएई में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय महिला कबड्डी लीग का आयोजन किया गया था। विश्व का पहला अंतर्राष्ट्रीय महिला क्रिकेट महिला कबड्डी लीग का आयोजन किया गया था दुबई में, यूएई में। और इसमें विजेता रही थी उमा उमा कोलकाता नामक टीम और उपविजेता रही थी पंजाब पैंथर्स की टीम। कुल मिलाकर आठ टीमों ने यहाँ पे पार्टिसिपेट किया था। नॉर्थ चैनल को पार करने वाले यंगेस्ट पर्सन बने थे अंशुमन झिंगरान, विश्व के सबसे कम उम्र के व्यक्ति जिन्होंने नॉर्थ चैनल को पार किया। इसके बाद आ जाएंगे हम लोग next thirty fourth international biology olympiad, ये हुआ था यूएई में। यूएई में हुआ था। इसमें टीम इंडिया के चार छात्रों ने स्वर्ण पदक जीता था। भारत और सिंगापुर चार चार स्वर्ण पदकों के साथ यहाँ पे शीर्ष पर रहे थे। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस में सात विकेट हासिल करने वाले पहले गेंदबाज बने थे मलेशिया के Syazrul Idris. Syazrul Idris single T twenty अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच में सात विकेट हासिल करने वाले पहले ये क्रिकेटर बने थे। इन्होंने चाइना के खिलाफ जो है सात विकेट लिए थे।
ड्रीम इलेवन भारतीय टीम की प्रमुख जर्सी प्रायोजक बन चुकी है, बायजू अब नहीं है। बायजू को हटा करके ड्रीम इलेवन जर्सी स्पॉन्सर बन गई है इंडियन क्रिकेट टीम की। इंडिया के तिरासीवें चेस ग्रैंड मास्टर बने थे Aditya S Samant. Emerging teams cricket Asia cup 2023 emerging teams emerging Asia cup के फाइनल मुकाबले में पाकिस्तान ने भारत ए को इसमें हराया था। जनरली पाकिस्तान से भारत हारता नहीं फाइनल में, लेकिन हारा था ये तो ये याद रखिएगा। Emerging teams cricket Asia cup में पाकिस्तान ने भारत को हराया था। ऑस्ट्रेलिया ने कॉमनवेल्थ गेम्स 2026 की मेजबानी करने से मना कर दिया था। पहले ये ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया स्टेट में होना था, लेकिन ऑस्ट्रेलिया ने कहा है कि उनकी खर्च वृद्धि हो गई है, जितना खर्च एस्टिमेट किया था उससे ज़्यादा इनको खर्च लगेगा, तो इस वजह से कॉमनवेल्थ गेम्स 2026 अब ऑस्ट्रेलिया में नहीं होगा। कहाँ पे होगा अभी कंफर्म नहीं है। टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में शुरुआती सात टेस्ट मैचों में लगातार अर्धशतक लगाने वाले विश्व के पहले क्रिकेटर बने हैं पाकिस्तान के क्रिकेटर सऊद शकील सऊद शकील। इसके बाद जून मंथ में आ जाते हैं। जून मंथ में ज़्यादा इवेंट है नहीं। फीफा अंडर ट्वेंटी फुटबॉल विश्व कप हुआ था, विजेता टीम इसमें उरुग्वे है, उप विजेता यहाँ पे इटली है और मेजबान देश है अर्जेंटीना। कुल चौबीस टीमों ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। आईपीएल में सबसे तेज अर्धशतक लगाने का रिकॉर्ड यशस्वी जायसवाल ने बनाया था राजस्थान रॉयल्स के लिए खेलते हुए कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ तेरह गेंदों में अर्धशतक लगाया था। इससे पहले सबसे तेज अर्धशतक का रिकॉर्ड के राहुल के नाम पर था। एशियाई तलवारबाजी चैंपियनशिप में ब्रॉन्ज जीतने वाली पहली भारतीय फेंसर ये बनी थी Bhavani Devi Bhavani Devi. ICC world test championship 2021 से 23 वाला जो ड्यूरेशन है उसके बीच जो हुआ था फाइनल द ओवल लंदन में, इसमें भी अनफॉर्चुनेटली इंडियन टीम जो है ऑस्ट्रेलिया से हार गई थी। उपविजेता यहाँ पे भारत, ये सेकंड एडिशन था आईसीसी टेस्ट चैंपियनशिप का, इसमें ऑस्ट्रेलिया यहाँ पे विजेता रहा था, उप विजेता रहा था यहाँ पर इंडिया। इसके बाद अंडर सेवन चेस रैंकिंग में विश्व की नंबर वन शतरंज खिलाड़ी ये बनी थी। अंडर सेवन की वर्ल्ड रैंकिंग में आने वाली ये खिलाड़ी बनी थी चेस प्लेयर अनुप्रिया यादव। मात्र छः वर्ष की आयु में इन्होंने ये फीट हासिल किया था। इंटरनेशनल चेस फेडरेशन के द्वारा इनको आ, कह सकते हैं वर्ल्ड रैंकिंग में शामिल किया गया था, पहले स्थान पर, वो भी अंडर सेवन की वर्ल्ड रैंकिंग में। फीफा अंडर सेवनटीन फुटबॉल विश्व कप जो होना है 2023 वाला दो हज़ार चौबीस में, और क्लब विश्व कप 2025 जो होना है उसके लिए मेजबान देशों की घोषणा हो गई थी। First edition FIFA new prime club world cup ये यूएस में खेला जाएगा ये कहा गया है, और इंडोनेशिया जो है under 17 फीफा वर्ल्ड कप 2023 को होस्ट करेगा, तो ये ध्यान रखिएगा। फ्रेंच टेनिस ओपन, तो फ्रेंच टेनिस ओपन जो हुआ था इसमें नोवाक जोकोविच ने एक इतिहास बनाया था। हर ग्रैंड स्लैम को कम से कम तीन बार जीतने वाले पहले खिलाड़ी बने हैं। विजेता यहाँ पर रहे थे नोवाक जोकोविच सर्बिया से, विजेता कैस्पर रूड। महिला एकल में विनर रही थी ईगा स्वेटेक जो कि पोलैंड से हैं, और उप विजेता रही थी कैरोलिना मुशोवा चेक रिपब्लिक से। पहली बार ग्रैंड स्लैम के फाइनल में पहुंची थी कैरोलिना मुशोवा।
इसके बाद पहला जनजातीय खेल महोत्सव, पहला जनजातीय खेल महोत्सव ओडिशा में हुआ था, Kalinga institute of social sciences Bhubaneswar में। मई मंथ में fastest cricketer to complete 5000 run in in international ODI cricket. One day international cricket matches में सबसे तेज या सबसे कम मैचेस खेलते हुए, सबसे कम पारियाँ खेलते हुए पाँच हज़ार रन पूरे किए हैं बाबर आजम ने। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान बाबर आजम ने सत्तानवे पारियों में पाँच हज़ार रन पूरे कर लिए हैं। पहले ही कप्तान हुआ करते थे, लेकिन अब शाहीन शाह अफरीदी पाकिस्तान के कप्तान बन चुके हैं, आपको पता होगा। गोल्डन ग्लोब रेस, ये रेस 2022 में फ्रांस में लेस सेबल्स डी ओलोन में शुरू हुई थी। अभिलाष टॉमी ने यहाँ पे गोल्डन ग्लोब रेस पूरी की है और ऐसा करने वाले पहले भारतीय और एशियाई बने हैं। अभिलाष बयाना नामक अपनी सेल बोट में 236 दिनों के भीषण संघर्ष करते हुए दूसरे स्थान पर रहे थे। पहले स्थान पर दक्षिण अफ्रीका की नाविक हैं कर्स्टन न्यू शफर, पहली महिला बन गई जिन्होंने गोल्डन ग्लोब रेस पूरा किया है जो फर्स्ट पर रही हैं। इसके बाद दोहा डायमंड लीग हुआ था, इसमें भी नीरज चोपड़ा ने स्वर्ण पदक इसमें हासिल किया था। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2022 की बात कर लें तो लखनऊ में बुद्ध पूर्णिमा के शुभ अवसर पर खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2022 का मैस्कॉट था शुभंकर जीतू। जीतू बेसिकली एक बारहसिंघा है। इन खेल प्रतियोगिताओं का आयोजन कहाँ पे हुआ था? लखनऊ में, गौतम बुद्ध नगर में, वाराणसी में, गोरखपुर में। दिल्ली में इसके शूटिंग इवेंट्स आयोजित किए गए थे। शुभमन गिल एक ही कैलेंडर ईयर में test cricket, T twenty cricket और ओडीआई क्रिकेट में और आईपीएल में शतक लगाने वाले एकमात्र भारतीय क्रिकेटर बने थे। आईपीएल 2023 का सोलहवां संस्करण ये है, अब तो पुराना हो चुका है, तो नया आईपीएल होने जा रहा है एक महीने बाद, लेकिन फिर भी रिकॉल कर सकते हैं आप, क्योंकि लास्ट आईपीएल का भी पूछ लेते हैं। तो इसमें जो है चौहत्तर मैचेस खेले गए थे दस टीमों के बीच। चेन्नई सुपर किंग्स ने किंग्स ने गुजरात टाइटंस को पाँच विकेट से फाइनल में हराया था। तो चेन्नई सुपर किंग्स पांचवी बार यहाँ पर आईपीएल की विजेता बनी थी। गुजरात टाइटंस 2022 की जो विजेता है, इस, इसके साथ इन्होंने फाइनल खेला था। Orange cap, purple cap, emerging player of the season, ये सब इसमें दिया हुआ है। अप्रैल मंथ में आ जाएंगे तो पहला टाटा महिला प्रीमियम लीग, ये महिला आईपीएल की तरीके से हुआ था। तो ये पांच टीमों ने इस पर पार्टिसिपेट किया था। मुंबई इंडियंस यहाँ पर विजेता रही थी, जिसकी कप्तान हरमनप्रीत कौर बनाई गई थी। ऑरेंज कैप मैग लैनिंग को मिला था, दिल्ली कैपिटल यहाँ पर उपविजेता रहा था। इसके बाद आ जाएंगे हम लोग first Asian swimmer to swim in False Bay. False Bay पर तैरने वाले पहले भारतीय स्विमर बने थे शुभम धनंजय वनमाली। केपटाउन के फॉल्स बे में तैरने वाले पहले एशियन और विश्व के दसवें स्विमर ही बने थे। Commonwealth champion weight lifter Sanjeeta Chanu को चार वर्ष के लिए बैन कर दिया गया था। पुरुषों के टी ट्वेंटी में अंपायरिंग करने वाली पहली महिला अंपायर बनी थी किम कॉटन। किम कॉटन ने अंपायरिंग की थी पुरुषों के टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच में जो न्यूजीलैंड और श्रीलंका के बीच हुआ था उसमें। ICC T twenty world cup 2023 जो हुआ था, इसके आप एक बार देख लीजिए, venue Cape Town South Africa और विनर ऑस्ट्रेलिया यहाँ पर रहा था, runner up South Africa. ICC women's T twenty world cup 2023 की यहाँ पे बात हो रही है। Player of the tournament Ashley Gordon Australia से। तो मार्च में बस एक ही इवेंट है जो आपको याद करने लायक है, बाकी यहाँ पे आगामी जो इवेंट्स होने हैं उसके बारे में एक बार देख लीजिए। 2026-2027 तक के केवल ध्यान रखिए, बहुत आगे के आपसे पूछते नहीं हैं। जैसे 2027 में जो आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप होना है वो कहाँ पे होगा? दक्षिण अफ्रीका में, जिम्बाब्वे में, नामीबिया में। दसवां आईसीसी पुरुष ट्वेंटी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2026 भारत और श्रीलंका में संयुक्त रूप से आयोजित होना है। महिला वनडे क्रिकेट वर्ल्ड कप 2025 की मेजबानी भारत में की जाएगी। भारत में जो इवेंट्स होने हैं वो एक बार अच्छे से एक बार नोट कर लीजिए आप। मैं यहाँ पे स्क्रॉल कर दे रहा हूँ, आप यहाँ पे नोट डाउन कर सकते हैं। एक बार थोड़ा सा देख लीजिए, आगामी इवेंट्स पहले ज़्यादा पूछे जाते थे लेकिन अब नहीं पूछे जा रहे हैं। बाकी इसमें कुछ आयोजन स्थल दिए हैं, जैसे पंद्रहवां हॉकी विश्व कप 2023 से ओडिशा में हुआ था। इसका जो शुभंकर है वो ऑली था, ऑलिव रिडले टर्टल। महिला वैश्विक मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 नई दिल्ली में हुई थी इसकी। इसका मैस्कॉट वीरा जो कि एक चीता है। First Khelo India para games, para games 2023 ये न्यू दिल्ली में हुए थे, उज्ज्वला शुभंकर। और महिला एशियाई हॉकी चैंपियनशिप ट्रॉफी ये रांची में हुई थी, इसकी इसका जो मतलब शुभंकर है वो Juhi. Men's Asian hockey championship trophy 2023 हुई थी इसकी चेन्नई में, और इसका जो शुभंकर बोम्मन। सैंतीसवें नेशनल गेम्स हुए थे, इसमें गोवा में हुए थे। मोगा नामक जो बाइसन है वो इसमें शुभंकर रहा था। फीफा महिला विश्व कप ये 2023 ये ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में, इसका शुभंकर ताजुनी नामक पेंगुइन। छत्तीसवें नेशनल गेम्स गुजरात में हुए थे, सावज नामक एशिया एशियाटिक लॉयन इसका शुभंकर था। फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 जो हुआ था इंडिया में, इसका जो आ, मतलब कह सकते हैं जो शुभंकर था वो क्या था, ईभा था, ईभा। और फीफा पुरुष क्रिकेट फीफा विश्व कप फुटबॉल वाला 2022 वाला जो हुआ था कतर में, इसका जो शुभंकर था वो था लाइब।